काराकाट में कितना कारगर साबित हुआ पावर स्टार का पावर, किसके किसके बीच चल रही है यहाँ कांटे की टक्कर। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV Bihar का स्पेशल शो चुनावी चौसर और मैं हूं आपके साथ Aatmja. बिहार की आठ सीटों पर वोट पड़ रहे हैं, आठों सीटों पर वोटिंग परसेंटेज भी अच्छा खासा सामने आ रहा है। पिछले बार की तुलना में इस बार लोग घर से बाहर निकल रहे हैं और पोलिंग बूथ पर लंबी लंबी लाइनें देखने को मिल रही है। लोग अपने पसंदीदा कैंडिडेट को वोट कर रहे हैं। लेकिन बात काराकाट सीट की करें तो यहाँ की लड़ाई पहले त्रिकोणीय मानी जा रही थी। यह लड़ाई एनडीए कैंडिडेट उपेंद्र कुशवाहा, महागठबंधन प्रत्याशी rajaram kushwaha और निर्दलीय प्रत्याशी भोजपुरी स्टार पवन सिंह के बीच बताई जा रही थी। और युवाओं में जिस तरह का उत्साह था, जिस तरह से पवन सिंह के सभा और रैलियों में भीड़ इकट्ठी हो रही थी, उसके बाद से ऐसा लग रहा था कि पवन सिंह यहाँ से चुनाव जीत भी सकते हैं। लेकिन आज जब वोट पड़ने शुरू हुए तो यहाँ की स्थिति बिल्कुल ही अलग नजर आ रही है। जो लड़ाई पहले त्रिकोणीय मानी जा रही थी, वह लड़ाई अब दो लोगों के बीच में हो रही है। और सबसे खास बात तो यह है कि पवन सिंह एक नंबर से सीधे तीसरे नंबर पर पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं। इस सीट पर कुशवाहा और राजपूत जाति के वोटरों की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण थी और इस दोनों जातियों की वोट में डिवीजन देखने को मिला। एक तरफ अगर कुशवाहा वोटर्स की बात करें तो कुशवाहा वोट का डिवीजन 50-50% देखने को मिल रहा है, यानी कि 50% उपेंद्र कुशवाहा के पक्ष में तो 50% वोट जो है वो rajaram kushwaha के पक्ष में पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं राजपूत वोट में भी डिवीजन देखने को मिला है। ज्यादा राजपूतों ने पवन सिंह को वोट किया है तो वहीं कुछ राजपूत जो है वह एनडीए को वोट कर रहे हैं। बता दें कि राजपूत हमेशा से एनडीए के कोर वोटर माने जाते रहे हैं। अब अति पिछड़ों की बात करें तो शुरुआती दौर में जो खबरें सामने आ रही है उसके अनुसार अति पिछड़ों का वोट भी ज्यादा उपेंद्र कुशवाहा को ही मिलता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि इस सीट को लेकर सबसे खास बात यह है कि पवन सिंह को लेकर काफी ज्यादा चर्चा चल रही थी, उनकी सभा में काफी ज्यादा भीड़ भी देखने को मिल रही थी और कुछ लोग ऐसा मान रहे थे कि यहाँ से पवन सिंह जीत भी सकते हैं। लेकिन कुछ राजनीतिक विश्लेषक जो हैं वह पहले से ही इस बात को कह रहे थे कि जो भीड़ पवन सिंह को देखने के लिए आती है वह वोट नहीं करेगी और हुआ भी कुछ ऐसा ही। पवन सिंह को इतने वोट नहीं पड़े जितना पड़ने की उम्मीद जताई जा रही थी और जो पवन सिंह के बारे में जीतने की बातें कही जा रही थी वह अब तीसरे नंबर पर जाते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि अभी भी वोटिंग में समय बचा हुआ है, लेकिन यह लड़ाई अब त्रिकोणीय नहीं बची है। यहाँ का मुकाबला अब सीधे सीधे महागठबंधन के प्रत्याशी rajaram kushwaha और nda gathbandhan के प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा के बीच देखने को मिल रही है।
और ओवरऑल इनिशियल रिपोर्ट की बात करें तो कहीं ना कहीं उपेंद्र कुशवाहा जो है वह थोड़ा इस सीट से आगे होते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन अभी भी वोटिंग में समय बचा हुआ है, लगभग तीन घंटे की वोटिंग बची हुई है और यहाँ की लड़ाई अभी भी कांटे की है। अभी कुछ भी कहना मुश्किल है, लेकिन यह बात तो साफ है कि अब यहाँ का मुकाबला दो लोगों के बीच ही है। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे वोटिंग पूरी होने के बाद हम आपको अपडेट देंगे कि इस सीट से किसको अपर एज है और किसको ज्यादा वोट पड़े हैं। लेकिन इस सीट को लेकर आपकी क्या राय है? क्या आपको भी यही लगता है जो रिपोर्ट में हमने बताई है, या फिर इससे डिफरेंट आपकी राय है? तो आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे के तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।